प्रभु भक्तजनों, अब आप KARTIK PURAN के पैंतीसवें अर्थात आखिरी अध्याय का श्रवण करें। इस अध्याय में सभी ऋषि सूत जी से बोले कि हे सूत जी, अब आप हमें tulsi vivah की विधि बताइए। सूत जी बोले कि कार्तिक शुक्ला नवमी को द्वापर युग का आरंभ हुआ है, अतः यह तिथि दान उपवास में क्रमशः पूर्वाह्न व्यापिनी तथा पराह्न व्यापिनी हो तो ग्राह्य है। इस तिथि को नवमी से एकादशी तक मनुष्य शास्त्रोक्त विधि से tulsi vivah का उत्सव करे तो उसे कन्यादान का फल प्राप्त होता है। पूर्व काल में कनक की पुत्री किशोरी ने एकादशी तिथि में संध्या के समय तुलसी जी के विवाह की विधि संपन्न की। इससे किशोरी वैधव्य दोष से मुक्त हो गई। अब मैं उसकी विधि बतलाता हूँ। एक तोला स्वर्ण की भगवान विष्णु की सुंदर प्रतिमा तैयार कराएं अथवा अपनी शक्ति के अनुसार आधे चौथाई तोले की प्रतिमा बनवा लें। फिर तुलसी और भगवान विष्णु की प्रतिमा में प्राण प्रतिष्ठा कर षोडशोपचार से पूजा करें। पहले देश काल का स्मरण कर गणेश जी का पूजन करें, फिर पुण्याहवचन कर नंदी को श्राद्ध करें। तत्पश्चात वेद मंत्रों के उच्चारण और बाजे की ध्वनि के साथ भगवान विष्णु की प्रतिमा को तुलसी जी के निकट लाकर रखें। प्रतिमा को वस्त्रों से आच्छादित करना चाहिए। उस समय भगवान का आह्वान करें, भगवान केशव आइए देव, मैं आपकी पूजा करूंगा, आपकी सेवा में तुलसी को समर्पित करूंगा, आप मेरे समर्थ मनोरथों को पूर्ण करें। इस प्रकार आह्वान के आह्वान के पश्चात तीन तीन बार अर्धे, पाद्य और विष्टर का उच्चारण कर इन्हें बारी बारी से भगवान को समर्पित करें। फिर आचमनीय पद का तीन बार उच्चारण कर भगवान को आचमन कराएं। इसके बाद कांस्य के बर्तन में दही, घी और मधु रखकर कांस्य के बर्तन से उसे ढक दें। तभी भगवान को अर्पण करते हुए इन सबको कहें कि हे वासुदेव, आपको नमस्कार है, यह मधुपर्क ग्रहण कीजिए। तदंतर हरिद्र लेपन और अभंग्य कार्य संपन्न करके गोधूली की वेला में तुलसी जी और भगवान विष्णु का पूजन पृथक पृथक करना चाहिए। दोनों को एक दूसरे के सम्मुख रखकर मंगल पाठ करें। जब भगवान सूर्य कुछ कुछ दिखाई देते हों तब कन्यादान का संकल्प करें। अपने गोत्र और प्रवर का उच्चारण करके आदि की तीन पीढ़ियों का भी आवर्तन करें। तत्पश्चात भगवान विष्णु इस प्रकार कहें कि आदि, मध्य और अंत रहित त्रिभुवन प्रतिपालक परमेश्वर, इस तुलसी दल को आप विवाह की विधि से ग्रहण करें। यह पार्वती के बीज से उत्पन्न हुई है, वृंदा की भस्म में स्थित रही है तथा आदि, मध्य और अंत से शून्य है। आपको तुलसी बहुत प्रिय है, अतः मैं इसे आपकी सेवा में समर्पित करता हूँ। मैंने जल के घड़ों से सींच कर अन्य प्रकार की सेवाएं कर अपनी पुत्री की भांति इसे पाला है, पोसा है और बढ़ाया है।
आपकी प्रिय तुलसी मैं आपको दे रहा हूँ। प्रभु, आप इसे ग्रहण करें। इस प्रकार तुलसी दान कर उन दोनों अर्थात तुलसी और भगवान विष्णु की पूजा करें, विवाह उत्सव मनाएं। सुबह होने पर पुनः तुलसी और विष्णु भगवान का पूजन करें। अग्नि की स्थापना कर उसमें द्वादक्षर मंत्र से खीर, घी, मधु, तिल मिश्रित हवनीय द्रव्य की 108 आहुतियां दें। फिर स्पष्टीकृत होम करके पूर्णाहुति दें। आचार्य की पूजा करके होम की शेष विधि पूरी करें। उसके बाद भगवान से इस प्रकार प्रार्थना करें कि हे प्रभु, आपकी प्रसन्नता के लिए मैंने यह व्रत किया है। हे जनार्दन, इसमें जो न्यूनता हो वह आपके प्रसाद से पूर्णता को प्राप्त हो। यदि द्वादशी में रेवती का चौथा चरण बीत रहा हो तो उस समय पारण न करें। जो उस समय भी पारण करता है वह अपने व्रत को निष्फल कर देता है। भोजन के पश्चात तुलसी को स्वतः गले लग स्वतः गल कर गिरे हुए पत्तों को खाकर मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है। भोजन के अंत में ऊख, आंवला और बेर का फल खा लेने से उद्दिष्ट उच्चिष्ट दोष जो है वो मिट जाता है। तदनंतर भगवान का विसर्जन करते हुए कहें कि हे प्रभु, आप तुलसी जी के साथ वैकुंठ धाम पधारें। प्रभु, मेरे द्वारा की गई पूजा को ग्रहण कर आप सदैव संतुष्टि करें। इस प्रकार देवेश्वर विष्णु का विसर्जन करके मूर्ति आदि सब सामग्रियां आचार्य को अर्पण करें। इससे मनुष्य कृतार्थ हो जाता है। यह विधि सुनाकर सूत जी ने ऋषियों से कहा कि हे ऋषियों, इस प्रकार जो मनुष्य श्रद्धापूर्वक शांति संतोष को धारण करता है, भगवान विष्णु को तुलसी दल समर्पित करता है, उसके सभी पापों का नाश हो जाता है। वह संसार के सुखों को भोग कर अंत में विष्णु लोक को प्राप्त करता है। हे ऋषिवरो, यह कार्तिक महात्म्य सब रोगों और संपूर्ण पापों का नाश करने वाला है। जो मनुष्य इस महात्म्य को भक्तिपूर्वक पढ़ता है और जो सुनकर इसे धारण करता है, वह सब पापों से मुक्त हो जाता है, भगवान विष्णु के लोक में जाता है। जिसकी बुद्धि खोटी हो तथा श्रद्धा से हीन हो, ऐसे मनुष्यों को यह महात्म्य नहीं सुनना चाहिए। इति श्री कार्तिक मास महात्म्य समाप्त।